हाई फ्रेंट्स वेलकम तो माई ब्लोग एमज इंडिया विलेज ब्लोग पर आपका सागत है और हम आगर आप इस वीडियो के देख रहे हैं तो आपका हम तैदिल से शुक्रिया करते हैं और आज हम आए हैं इदर घुमने के लिए और साम कटाई में पुरा अभी घर नदी चाहिए और देख सकते पुरा नदी में पानी देखी सकते हैं बहुत ही कम है पानी ज्यादा आया हुआ ही है क्योंकि जब खंडी कमा समाता है नो तो पानी इदर बहुत इकम हो जाता है इसके लिए और इधर देखेंगे तो एक गाउ है जो आपको इतना साप नहीं दिख रहा होगा लेकिन इदर सामने में गाउ है और नदी की किनारी बसा हुआ है नदी है उसके जश्क मतलब उसके अ सब ढूआ है और यह हमारे कांँ कि वेच्ट टीम है आधे आब आप उन से मीलाता हूं देख़ें या हमारे को के वेच्ट बहुत श्क्त बाटिंटोर जा रहे हैं और उदेर खोटासा ग्राउन पना है ही लोग और उदर ही सखिलते रहते हैं अपना घर को जाते हैं सामके टाइम जो होता है तो ज़्यादा देर तक इधर रहना भी अच्छा नहीं होता है ज़्यादा बोलते हैं यह बहुत ही वाने जमाने के लोग है और यह वह सा बस्पूरी वासा के प्रियोग करते हैं आप लोक को तो वाल हुए है बिहार में ज़्यादा बस्पूरी वासा के प्रियोग की जाती है हमेशा राइये थोड़ा सागे लेकर आपको दिखाते हैं हमाई अभी देखेंगे तो वीड़े सारा बांस का इतना ज़्यादा लगा हुए ना इसको जमीन को देख सकते हैं पुरा मतलब गाड़ी से इसको जोतवा उतवा कर और इसमें कुछ बोया भी गया है फसर कुछ बोई गई है और हमारा तो दोस्त अब इधरी तक रहेगा आप ज़्यादा दूर तक जाएंगे नहीं क्योंकि इसकी आगे हम लोग नहीं जाते ह क्योंकि जाएंगे तो नदी के आरे आरी तो बहुत दूर निकल जाएंगे लिखना दूर जाते नहीं हम जलिए दोस्त इसी के साथ मैं अपना व्लोग को समाप करता हूं और और आप मेरी वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लिजमार चैनल को सब्सक्राइब और एक लाइ